आपकी एक गलती न कर दे घर का इन्वर्टर खराब, भयानक गर्मी हो या बारिश, ऐसे रखें इन्वर्टर का ख्याल। एक गलती कर सकती है भारी नुकसान, इन्वर्टर को रखना है सालों साल अच्छा तो करिए ये उपाय। बारिश के दिनों में रखना है इन्वर्टर का खास ख्याल, नहीं तो एक चूक कर सकती है बड़ा नुकसान। लाइट जाने पर नहीं होना होगा परेशान, अगर इन्वर्टर की देखभाल की ऐसे तो गर्मी में भी चलेगा पंखा घंटों। इन्वर्टर आज के दिनों में घर का सबसे अहम साथी हो गया है। एक बार से टीवी फ्रिज ना हो आपके घर में तो चल जाएगा, लेकिन इन्वर्टर ना होने से भयानक गर्मी और अंधेरे का सामना करना पड़ता है। भारत में बहुत तेरे हिस्से ऐसे हैं जहां लाइट की समस्या है। कई ऐसे इलाके हैं जहां दिन में 10 घंटे भी मुश्किल से बिजली रहती है। ऐसे में इन्वर्टर राहत देता है, मगर आपको पता है कई ऐसे इलाके भी हैं जहां लाइट बेहद कम जाती है या जाती ही नहीं है, फिर भी आपके घर इन्वर्टर है तो ऐसे में भी खास ख्याल की जरूरत है, नहीं तो आपका इन्वर्टर खराब हो जाएगा और आपको हजारों रुपए का नुकसान उठाना पड़ेगा। इन्वर्टर की वैसे तो जरूरत पूरे साल रहती है, मगर गर्मी में इसकी जरूरत सबसे अधिक होती है, क्योंकि बिना लाइट पंखा भी नहीं चलता। ऐसे में इन्वर्टर गर्मी से राहत देती है, मगर यही गर्मी का मौसम होता है जब बिजली उपकरणों का खास ख्याल भी रखना होता है। गर्मी में ये ज्यादा आसानी से खराब हो सकते हैं। तो चलिए जाने होम इन्वर्टर का ख्याल आपको कैसे रखना है। ध्यान दें, जब कभी इन्वर्टर घर में लगा रहे हो तो इन्वर्टर लगाने के लिए हमेशा हवादार जगह का इस्तेमाल करें। ऐसा इसलिए कि चार्जिंग और ऑपरेशन के दौरान इन्वर्टर की बैटरी गर्म हो जाती है। ऐसे में एक बढ़िया हवादार जगह बैटरी के गर्म होने को कम करती है। सिर्फ यही नहीं, ये बार बार पानी भरने की आवश्यकता को भी बेहद कम करती है। बैटरी को भूल कर भी कवर न करें। हवादार जगह होने से गर्म इन्वर्टर जल्दी ठंडा हो जाता है। ऐसा इसलिए भी जरूरी है क्योंकि इन्वर्टर पर कई बार जरूरत से ज्यादा लोड होता है। हालांकि अधिक लोड देने से बचना चाहिए। एक साथ इस पर बहुत अधिक लोड इसका परफॉर्मेंस प्रभावित होता है। इन्वर्टर की हेल्थ को सेफ बनाए रखने के लिए कुछ भी फालतू चीज इन्वर्टर से नहीं चलना चाहिए, खासकर आयरन या mixer, grinder, cooler, micro oven या कोई भी अधिक बिजली पर चलने वाला उपकरण। कनेक्शन पॉइंट और वायरिंग की जांच करते रहना इन्वर्टर को लंबे समय तक चलने के लिए बहुत जरूरी है। वायरिंग पर ध्यान रखें। इन्वर्टर में लगातार कई बार कार्बन की जकड़ में आ जाता है, जिसके कारण शॉर्ट सर्किट होने की चांस बढ़ जाते हैं। ये बहुत जरूरी है कि इंस्टॉलेशन के बाद नियमित रूप से बैटरी का इस्तेमाल करते रहें। कई इलाके होते हैं जहां बिजली नहीं जाती या ना के बराबर जाती है। ऐसे में महीने में एक बार बैटरी को पूरी तरह से डिस्चार्ज करें और फिर इसे इस्तेमाल करें। वहीं हर दो महीने में बैटरी के वाटर लेवल को मापना चाहिए। इसमें इंडिकेटर लगा होता है जिससे आप देख सकते हैं। ये सुनिश्चित करें कि वाटर लेवल मैक्सिमम और मिनिमम वाटर लेवल के बीच का होना चाहिए। बैटरी को हमेशा डिस्टिल्ड वाटर से टॉप अप करें। नल के पानी या बारिश के पानी का इस्तेमाल न करें, क्योंकि इसमें अतिरिक्त खनिज और अशुद्धियां होती है। इससे बैटरी खराब हो सकती है। बैटरी के लिए डिस्टिल्ड वाटर का इस्तेमाल करना होता है। इसके अलावा बैटरी की सतह और किनारों को हमेशा साफ रखें, इस पर धूल न जमने दें। अगर टर्मिनल खराब हो जाता है तो कोरोसिव एरिया पर गर्म पानी, बैटरी सोडा का घोल डालें और टूथब्रश का इस्तेमाल करते हुए उसे रगड़ें। इस तरह से आप बैटरी का ख्याल रख सकते हैं।